इकाई 18 चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात, साइक्लोन एंड एंटी साइक्लोन। स्थायी वायुदाब की पेटियों में स्थायी पवनें प्रवाहित होती हैं। इन्हीं स्थायी पवनों के क्षेत्र में ही चक्रवात, प्रतिचक्रवात, तड़ित झंझा आदि उत्पन्न होते हैं। वायुमंडल की इन्हीं परिघटनाओं को द्वितीयक परिसंचरण की संज्ञा दी जाती है। चक्रवात वो वायुदाब प्रणाली है जिसके केंद्र में निम्न वायुदाब के कारण हवाएँ केंद्र की ओर प्रवाहित होती हैं। इस निम्न वायुदाब केंद्र के चारों ओर बढ़ते वायुदाब की रेखाएँ पाई जाती हैं। चक्रवात में पवन की दिशा बाहर से केंद्र की ओर होती है। उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में वायु की दिशा घड़ी की दिशा में विपरीत तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की दिशा के अनुकूल होती है। चक्रवात दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। नंबर दो, उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, टेम्परेट साइक्लोन्स। मध्य एवं उच्च अक्षांशों में विकसित चक्रवातीय वायु प्रणाली शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का विकास 35 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में होता है। ध्रुवीय ठंडी पवन एवं गर्म पछुआ पवनों के अभिसरण के क्षेत्र में वाताग्र के सहारे शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति होती है। ये चक्रवात गोलाकार, अंडाकार या वी आकार का होता है। आदर्श शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का दीर्घ व्यास 1920 किलोमीटर तक होता है। ये पछुआ पवनों के प्रभाव से पश्चिम से पूर्व दिशा में प्रवाहित होकर मध्य अक्षांशों के मौसम को बड़े पैमाने पर प्रभावित करते हैं। इनकी सामान्य गति 32 से 48 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इस पृष्ठ पर शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति प्रक्रिया एक डायग्राम द्वारा भी समझाई गई है। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। उत्पत्ति। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का जनन ध्रुवीय वाताग्रों से संबंधित है, जहाँ दो विपरीत स्वभाव वाली वायु अभिसरित होती है। उसकी उत्पत्ति के लिए दिए गए सिद्धांतों में वर्कनीज का ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत सर्वाधिक मान्य है। उन्होंने शीतोष्ण चक्रवात की छह क्रमिक अवस्थाओं का वर्णन किया है, जो इस प्रकार से है। नंबर एक, स्थायी वाताग्र की अवस्था, स्टेशनरी फ्रंट स्टेज। नंबर दो, चक्रीय प्रवाह के प्रारंभ की अवस्था, साइक्लोनिक सर्कुलेशन स्टेज। नंबर तीन, गर्म खंड के निर्माण की अवस्था, वार्म सेक्टर फॉर्मेशन स्टेज। पृष्ठ संख्या 142। नंबर चार, शीत वाताग्र के अग्रसारित होने की अवस्था, cold front overtaking stage. Number पाँच, संरोध की अवस्था, ऑक्यूलेशन स्टेज। नंबर छह, समापन की अवस्था, एंड स्टेज।
प्रारंभिक अवस्था में स्थिर वाताग्र का निर्माण होता है। ये वो स्थिति है जब दो भिन्न स्वभाव की वायु विपरीत दिशाओं से गति करते हुए निम्न वाताग्रों, वातगर्तों के निकट मिश्रण का प्रयास करती हैं। चूँकि दोनों वायु राशियों के गुण भिन्न होते हैं, जिससे वे सहज ही मिश्रित नहीं हो पाती। परंतु पवनों का अग्रभाग जब एक दूसरे के संपर्क में आता है तो एक संक्रमण क्षेत्र का विकास होता है और यही संक्रमण क्षेत्र स्थिर वाताग्र है। शीतोष्ण चक्रवात की दूसरी अवस्था के अंतर्गत शीतल एवं उष्ण वायु स्थिर वाताग्र के ऊपर अपना प्रभाव स्थापित करती है। शीतल वायु अधिक घनत्व के कारण तुलनात्मक रूप से अधिक क्षैतिज गति करती है, इसीलिए वो वाताग्र पर दबाव उत्पन्न करती है। स्थिर वाताग्र का वो भाग जिसमें स्थानांतरण की प्रवृत्ति विकसित होती है, उसे शीत वाताग्र कहा जाता है। इसका ढाल प्रतापी स्वरूप का होता है। इसके विपरीत स्थिर वाताग्र का वो भाग जिस पर गर्म वायु का प्रभाव होता है, उसे गर्म वाताग्र कहा जाता है तथा ये ऊर्ध्वाधर ढाल विकसित करता है। तीसरी अवस्था में गर्म खंड अथवा उष्ण क्षेत्रक वार्म सेक्टर का निर्माण होता है तथा गर्म वायु का क्षेत्र खंडीय रूप ले लेता है। इसका प्रमुख कारण शीत वाताग्र का पुनः स्थानांतरित होना है। इसी के साथ शीतल वायु के प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होती है एवं चक्रीय प्रवाह अधिक स्पष्ट एवं परिभाषित होता है। इस अवस्था में गर्म वायु का संपर्क अपने स्रोत क्षेत्र से टूट जाता है एवं वो खंडीय स्वरूप में गतिशील होती है। चक्रवात के जीवन चक्र की अवस्थाएँ। ये अवस्थाएँ यहाँ एक डायग्राम के ज़रिए भी दर्शाई गई हैं। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। शीतोष्ण चक्रवात अपनी चौथी अवस्था में शीत वाताग्र एवं गर्म वाताग्र के और भी समीप चला जाता है तथा समीप पहुंचकर लगभग समानांतर स्थिति में आ जाता है। गर्म वायु का खंड लगभग रेखीय एवं संकरे आकार का हो जाता है। अधिकांश क्षेत्रों में ठंडी वायु का प्रभाव भी स्थापित हो जाता है। इस अवस्था में चक्रवातीय प्रवाह का व्यास भी निर्धारित होता है, जो सामान्यतः 500 किलोमीटर से 3000 किलोमीटर तक हो सकता है। पृष्ठ संख्या 143। शीत एवं उष्ण वाताग्र के अभिसरण से आवर्त जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिससे दोनों पवनों का मिश्रित चक्रीय प्रवाह स्पष्ट एवं परिभाषित हो जाता है। परंतु इस अवस्था में दोनों पवनों के भिन्न प्रवाह की पहचान संभव है। पांचवी अवस्था में शीत एवं उष्ण वाताग्र मिलने की स्थिति में होते हैं। आवर्त के निकट गर्म वायु का क्षेत्र सर्वाधिक संकरा हो जाता है, अतः प्रारंभिक संरोध अर्थात गर्म एवं शीत वाताग्र का मिलन उसी क्षेत्र में होता है। परंतु इस स्थिति में भी चक्रवातीय प्रवाह के बाह्य क्षेत्र में शीत वाताग्र एवं उष्ण वाताग्र की स्थिति होती है तथा दोनों के मध्य उष्ण वायु का प्रवाह पाया जाता है। मिश्रित वाताग्र को संशोधित वाताग्र भी कहा जाता है।
छठी एवं अंतिम अवस्था में वाताग्र का समापन हो जाता है एवं इसी के साथ शीतोष्ण चक्रवात का भी अंत हो जाता है। गर्म खंड के समाप्त होते ही ठंडी वायु की दिशा पृथ्वी के घूर्णन से निर्देशित होने लगती है। अर्थात वो शीतल वायु जो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाह विकसित कर चुकी थी, पुनः उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर प्रवाहित होने लगती है। इसी के साथ साथ उपध्रुवीय निम्न भार के दक्षिण से पछुआ गर्म वायु का प्रवाह भी प्रारंभ हो जाता है। दूसरे शब्दों में चक्रीय प्रवाह समाप्त हो जाते हैं एवं स्थायी या ग्रहीय वायु सतह पर पुनः गतिशील हो जाती है। पुनः दो विपरीत विशेषताओं की वायु दो विपरीत दिशाओं से चलते हुए एक संपर्क क्षेत्र को विकसित करती हैं, जो नए वाताग्र जनन की प्रारंभिक स्थिति होती है। इस प्रकार वाताग्र के समापन के पश्चात पुनः नए वाताग्र विकसित होते हैं। सर्वप्रथम शीतोष्ण चक्रवात के निर्माण एवं आगमन की पूर्व सूचना पश्चिमी दिशा में क्षितिज पर दिखाई देने वाली पक्षाभ बादलों से होती है। इसके अलावा रात्रि में चंद्रमा तथा दिन में सूर्य की चारों ओर प्रभा मंडल का निर्माण होता है। संपूर्ण शीतोष्ण चक्रवातीय क्षेत्र में विविध मौसमी विशेषताएँ पाई जाती हैं। चक्रवात में मौसम तथा वर्षा की स्थिति। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात पछुआ पवनों का अनुसरण करते हुए मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों पर व्यापक प्रभाव डालता है। ये चक्रवात जिन क्षेत्रों से गुजरते हैं, उन क्षेत्रों की मौसमी गतिविधियों में परिवर्तन करते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के किसी क्षेत्र में आगमन की स्थिति में वायु दाब तीव्रता से कम होता है। आकाश में पक्षाभ मेघ विकसित होते हैं। जैसे जैसे चक्रवात निकट आता है, बादल घने व काले हो जाते हैं। मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में उत्पन्न शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में उष्ण वाताग्र का ढाल मंद होने के कारण गर्म वायु धीमी गति से ऊपर उठती है तथा वर्षा हल्की व लंबे समय तक होती है। वर्षा मुख्यतः वर्षा स्तरीय मेघों से होती है। वायु की दिशा में परिवर्तन से उष्ण वृत्तांश का आगमन होता है तथा मौसम में अचानक परिवर्तन हो जाता है। आकाश बादल रहित तथा मौसम साफ़ व सुहावना होता है। शीत क्षेत्र के आगमन से क्षेत्र के तापमान में कमी आती है। इस स्थिति में ठंडी वायु आक्रामक होने के कारण गर्म वायु को ऊपर धकेलती है, जिससे आकाश में बादल छाने लगते हैं एवं वर्षा आरंभ हो जाती है। शीत वाताग्र की स्थिति में ढाल तीव्र होने के कारण गर्म वायु तीव्रता से ऊपर उठती है तथा आकाश में काले कपासी वर्षा मेघ छा जाते हैं तथा वर्षा मूसलाधार अल्पकालिक व कम क्षेत्र में होती है।
इस क्षेत्र में तड़ित झंझा व बिजली की चमक के साथ वर्षा होती है। शीत वाताग्र के गमन के पश्चात शीत क्षेत्र का आगमन होता है। तापक्रम कम होने से वायु दाब में वृद्धि होती है एवं प्रतिचक्रवातीय दशाएँ विकसित होने लगती हैं तथा आकाश बादल रहित होकर साफ़ हो जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के समाप्त होने के साथ ही पुनः चक्रवात के आगमन की दशाएँ निर्मित होने लगती हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के क्षेत्र रीजन्स ऑफ़ टेम्परेट साइक्लोन्स शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के मुख्य क्षेत्र निम्नलिखित है। नंबर एक, उत्तरी प्रशांत में अल्यूशियन द्वीप के निकट के क्षेत्रों में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। ये प्रक्रिया शीत ऋतु में ज़्यादा सक्रिय रूप से कार्यरत होती है, क्योंकि इस क्षेत्र में शीत ऋतु में दो भिन्न गुणों वाली वायु राशियों ताप के संदर्भ में का अभिसरण होता है। इससे कनाडा तथा यूएसए के अधिकांश क्षेत्रों में वर्षा होती है। नंबर दो, आइसलैंड के निकट निम्न वायु दाब का क्षेत्र। उत्तरी अटलांटिक महासागर में आइसलैंड द्वीप के निकट पछुआ तथा ध्रुवीय वायुओं के अभिसरण से शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। वस्तुतः यहाँ वाताग्र जनन की प्रक्रिया वर्ष भर चलती है। पृष्ठ संख्या एक सौ चवालीस। परंतु शीत ऋतु में अभिसरण करने वाली वायु राशियों के तापमान, आर्द्रता एवं स्थिरता जैसे गुणों में गल्फ स्ट्रीम जलधारा के कारण व्यापक विषमता उत्पन्न होती है, जिससे शीतोष्ण चक्रवातों का जन्म होता है। ग्रीष्म ऋतु में वायु राशियों के तापमान में भिन्नता के कारण इसकी उत्पत्ति में कमी आती है। शीत ऋतु में जहाँ पश्चिमी एवं पूर्वी यूरोप तक वृष्टि होती है, वहीं गर्मियों में पूर्वी क्षेत्र में वृष्टि सापेक्षिक रूप से कम होती है। इसके अलावा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का पश्चिम से पूर्व की ओर गतिशील होने के कारण ही पश्चिम से पूर्व की ओर वर्षा की मात्रा भी घटती जाती है। इस वर्षा से कड़ाके की सर्दी का आगमन तथा हिमपात भी होता है। तीसरा, ग्रीनलैंड के दक्षिणी क्षेत्र एवं न्यूफाउंडलैंड के क्षेत्र में भी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। ये मुख्यतः यूएसए के उत्तर पूर्वी तथा कनाडा के दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। ग्रीनलैंड में इसी के कारण हिमपात होता है। इसके अलावा ये महासागरीय क्षेत्र में वृष्टि करते हैं। चौथा, मध्य अटलांटिक में यूएसए का उत्तर पूर्वी क्षेत्र, जहाँ गल्फ स्ट्रीम के क्षेत्रों में उत्तरी अमेरिका से उत्पन्न शीतल एवं शुष्क वायु राशि का जन्म होता है, जबकि यूएसए के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में गल्फ स्ट्रीम के प्रभाव से उष्ण एवं आर्द्र वायु राशि का जन्म होता है, तथा इन्हीं दोनों के अभिसरण से शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति होती है। इससे संपूर्ण उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तटीय क्षेत्र तथा ग्रीनलैंड में वर्षा होती है और इसका प्रभाव पश्चिमी यूरोप तक होता है।
पांचवा, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भी निम्न वायुदाब के केंद्रों पर शीत ऋतु में शीतोष्ण चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। भूमध्य सागर में अफ्रीकी महाद्वीप से उष्ण एवं शुष्क महाद्वीपीय पवनें जो भूमध्य सागर में प्रवेश करती हैं और आर्द्रता युक्त हो जाती हैं, का अभिसरण यूरोपीय महाद्वीप से भूमध्य सागर की ओर गतिशील, शीतल एवं शुष्क पवनों से होता है। इससे दक्षिणी स्पेन व पुर्तगाल, फ्रांस, इटली, यूनान और संपूर्ण भूमध्य सागरीय तटीय क्षेत्र के अलावा भारत में जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश तथा उत्तरी भारत में वर्षा होती है। इस वर्षा से शीतलहर का आगमन होता है तथा हिमालयी क्षेत्र में हिमपात भी होता है। इसी प्रकार से यूरोप के आंतरिक क्षेत्रों में भी हिमपात होता है। ये वर्षा शीतकालीन फसलों रबी हेतु काफी लाभदायक होती है। इससे भारतीय मैदान में हल्की एवं फुहार रूपी वर्षा होती है। छठा, दक्षिणी गोलार्ध में सामान्यतः 45 डिग्री से 65 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होते हैं। इनकी आदर्श उत्पत्ति महासागरीय धरातल पर होती है, परंतु दक्षिणी अर्जेंटीना, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड तथा तस्मानिया द्वीप आदि में चक्रवात उत्पन्न होते हैं। 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के निकट शीतोष्ण चक्रवातों द्वारा तड़ित झंझाओं के निर्माण से तीव्र वृष्टि होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति 8 डिग्री से 15 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य महासागरों पर होती है। ये एक आक्रामक तूफान है जो तटीय क्षेत्रों की ओर गतिमान होते हैं। ये चक्रवात विध्वंसक प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। इन चक्रवातों को हिंद महासागर में चक्रवात, अटलांटिक महासागर में हरिकेन, पश्चिम प्रशांत एवं दक्षिणी चीन सागर में टाइफून तथा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से जाना जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का व्यास सामान्य रूप से 80 से 300 किलोमीटर तक पाया जाता है। इनके केंद्र में वायु दाब 920 से 950 मिलीबार अंकित किया जाता है। चक्रवातों को विध्वंसक बनाने वाली ऊर्जा कपासी स्तरीय मेघों से प्राप्त होती है, जो इस तूफान के केंद्र को घेरे रहते हैं। जलीय सतह से सतत आर्द्रता की आपूर्ति इस तूफान को अधिक विनाशक बनाती है। स्थलीय क्षेत्र पर आर्द्रता की आपूर्ति बाधित होने से चक्रवात क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं। 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश से गुजरने वाले चक्रवातों की दिशा अनिश्चित होती है तथा ये अधिक विध्वंसक होते हैं। क्षीण चक्रवात की गति 32 किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि हरिकेन की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक तीव्र होती है।
पृष्ठ संख्या 145 उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की विशेषताएँ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ़ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के केंद्र में वायु दाब निम्न होता है। समदाब रेखाएँ वृत्ताकार व संख्या में कम होती हैं। इन चक्रवातों के आकार में पर्याप्त अंतर होता है। इनका व्यास सामान्य रूप से 80 से 300 किलोमीटर तक होता है। ये चक्रवात जलीय भागों पर तीव्रता से गतिमान होते हैं। क्षीण चक्रवात की गति 32 किलोमीटर प्रति घंटा, हरिकेन की 120 किलोमीटर प्रति घंटा तथा सुपर चक्रवात की गति 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक या इससे भी अधिक होती है। स्थलों पर पहुँचने पर ये क्षीण हो जाते हैं क्योंकि आर्द्रता की आपूर्ति बाधित होती है। नंबर चार, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में वाताग्र का निर्माण नहीं होता है क्योंकि इस चक्रवात में तापमान संबंधी भिन्नता नहीं होती। इन चक्रवातों के प्रत्येक भाग में वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात व्यापारिक पवनों का अनुसरण करते हुए पूर्व से पश्चिम दिशा में अग्रसर होते हैं। इन चक्रवातों का भ्रमण पथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में अलग अलग होता है। उपोष्ण कटिबंध में प्रवेश करते ही ये समाप्त होने लगते हैं। सामान्यतः उष्णकटिबंधीय चक्रवात का आगमन ग्रीष्म ऋतु में होता है। शीतकाल में इन चक्रवातों की उत्पत्ति नहीं होती है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की तुलना में इनका प्रभाव क्षेत्र व संख्या कम होती है। ये चक्रवात अपनी प्रचंड गति एवं तूफानी स्वभाव के कारण अत्यंत विनाशकारी होते हैं। तटीय क्षेत्रों में भारी वर्षा एवं बाढ़ की स्थिति उत्पन्न करते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति एवं विकास के लिए निम्नलिखित दशाओं का होना अनिवार्य है। वृहत समुद्री सतह जहाँ तापमान 27 डिग्री से अधिक हो। चक्रवात के केंद्र की आरोही वायु का तापमान व आर्द्रता अधिक होनी चाहिए। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति के लिए कोरियोलिस बल का होना अनिवार्य है। इसी कारण भूमध्य रेखा के समीप कोरियोलिस बल के अभाव में इन चक्रवातों का विकास नहीं होता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र ITCZ से संबंधित होते हैं, जहाँ उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों एवं दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनों के अभिसरण के क्रम में चक्रवातीय दशा उत्पन्न होती है। सूर्य के उत्तरायण व दक्षिणायन के क्रम में अंतरा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र ITCZ में परिवर्तन होता है। इस कारण शीतकाल में निम्न तापमान होने के कारण उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न नहीं होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की संरचना स्ट्रक्चर ऑफ़ ट्रॉपिकल साइक्लोन उष्णकटिबंधीय चक्रवात के केंद्र, जिसके चारों ओर वायु का परिसंचरण होता है, को चक्रवात की आँख कहते हैं।
इस परिसंचरण प्रणाली का व्यास 150 से 250 किलोमीटर तक होता है। इन चक्रवातों की ऊंचाई पृथ्वी से 10 से 15 किलोमीटर तक होती है। हजार मीटर से 2000 मीटर की ऊंचाई तक पवनें केंद्र की ओर प्रवाहित होती हैं। क्षोभ मंडल में 10 से 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर इन चक्रवातों से बाहर की ओर वायु प्रवाह होती है। इससे केंद्र में वायु के अभिसरण होते हुए भी निम्न वायु दाब की स्थिति बनी रहती है। इन चक्रवातों से मूसलाधार वर्षा होती है, किंतु चक्रवात का केंद्रीय क्षेत्र आंख शांत रहता है। ये चक्रवात तटीय क्षेत्रों के मौसम को सर्वाधिक प्रभावित करते हैं। पृष्ठ संख्या 146। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के प्रकार टाइप्स ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के आकार में पर्याप्त अंतर होता है। शीतोष्ण चक्रवात की भांति इनमें तापमान संबंधी भिन्नता नहीं होती है, क्योंकि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में वाताग्र नहीं बनते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के प्रत्येक भाग में वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात व्यापारिक पवनों के साथ पूर्व से पश्चिम दिशा में अग्रसर होते हैं। इन चक्रवातों को आकार, स्वभाव एवं तीव्रता के आधार पर निम्न रूपों में वर्गीकृत किया जाता है। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय विक्षोभ ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। नंबर दो, उष्णकटिबंधीय अवदाब ट्रॉपिकल डिप्रेशन। नंबर तीन, उष्णकटिबंधीय तूफान ट्रॉपिकल स्टॉर्म। नंबर चार, हरिकेन या टाइफून। उष्णकटिबंधीय विक्षोभ उष्ण चक्रवातों के प्रकारों में सर्वाधिक विस्तृत एवं व्यापक होता है। ये विक्षोभ उष्ण एवं उपोष्ण दोनों कटिबंधों को प्रभावित करता है। इन चक्रवातों में एक या दो समदाब रेखाएँ होती हैं तथा वायु क्षीण गति से केंद्र की ओर प्रवाहित होती है। ये चक्रवात मंद गति से आगे बढ़ता है। गति कम होने के कारण उष्ण कटिबंधीय विक्षोभ कभी-कभी एक ही स्थान पर कई दिनों तक स्थिर रहता है, जिससे कहीं-कहीं हल्की वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय अवदाबों का विकास अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्रों में होता है। इन अवदाबों में एक से अधिक समदाब रेखाएँ होती हैं तथा ये आकार में छोटी होती हैं। इन चक्रवातों के अंदर हवाएँ 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से प्रवाहित होती है। ये चक्रवात मुख्य रूप से उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, जापान, चीन तथा ग्रीष्म ऋतु में भारत के बंगाल की खाड़ी क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं। इन चक्रवातों से प्रभावित क्षेत्रों में भारी वर्षा के कारण बाढ़ आती है। उष्णकटिबंधीय तूफान में कई समदाब रेखाएँ होती हैं। ये अपनी गति एवं तीव्रता के कारण अधिक विनाशक होते हैं। हरिकेन तथा टाइफून को इसी वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। इन तूफानों को पश्चिमी द्वीप समूह में यूरिकेन, चीन, फिलीपींस तथा जापान में टाइफून तथा हिंद महासागर में साइक्लोन कहा जाता है।
ह्यूरिकेन एक प्रकार का उष्ण कटिबंधीय तूफ़ान है जो कई समदाब रेखाओं से घिरा हुआ रहता है। अपनी गति के कारण ये काफ़ी विनाशक होते हैं। ह्यूरिकेन की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक होती है, किंतु कम संख्या में आने के कारण इनका जलवायु संबंधी महत्व कम है। ह्यूरिकेन वायु प्रणाली, आकार तथा वर्षा के संबंध में लगभग शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की भांति दिखाई पड़ते हैं। समदाब रेखा व दाब प्रवणता में अंतर अधिक होने के कारण ये तीव्र गति से आगे बढ़ते हैं। बंगाल की खाड़ी में आने वाले सुपर साइक्लोन को इसी वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। भारत में नीलम, लैला, फयान तथा फाइलिन नामक उष्णकटिबंधीय चक्रवातों ने मध्य बंगाल की खाड़ी या अरब सागर क्षेत्र को काफ़ी प्रभावित किया है। टॉर्नेडो तथा वाटर स्पाउट इसी इसी श्रेणी के चक्रवात हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात में मौसम, वेदर इन ट्रॉपिकल साइक्लोन। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के किसी क्षेत्र में आगमन से तापमान में वृद्धि के साथ वायु दाब में कमी तथा वायु के वेग में वृद्धि होती है। आकाश में पक्षाभ मेघ के साथ काले कपासी वर्षा मेघ छा जाते हैं। आकाश में मेघाच्छादन के कारण दृश्यता समाप्त हो जाती है तथा मूसलाधार वर्षा प्रारंभ हो जाती है। कुछ घंटे बाद अचानक वायु शांत पड़ जाती है। पृष्ठभाग के आने से मूसलाधार वर्षा प्रारंभ हो जाती है। ये दशा लंबे समय तक बनी रहती है। जैसे जैसे चक्रवात आगे बढ़ता है, वायु दाब में वृद्धि से वायु वेग मंद हो जाता है तथा बादलों का आवरण हल्का होने से वर्षा क्षीण हो जाती है। चक्रवात के बाद आकाश से बादल छंट जाते हैं तथा मौसम साफ़ हो जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के क्षेत्र regions of tropical cyclones number एक, उत्तरी प्रशांत महासागर का पूर्वी क्षेत्र मैक्सिको व मध्य अमेरिका के पश्चिम तटवर्ती क्षेत्र। नंबर दो, बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर साइक्लोन। नंबर तीन, दक्षिणी हिंद महासागर मेडागास्कर से 90 डिग्री पूर्वी देशांतर तक विली विली। पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतालीस। इस पृष्ठ पर विश्व ग्लोब दर्शाया गया है। उस पर उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के मुख्य क्षेत्र एवं प्रमुख मार्ग दर्शाए गए हैं। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। नंबर चार, उष्ण कटिबंधीय उत्तरी अटलांटिक महासागर, पश्चिमी द्वीप समूह, मैक्सिको की खाड़ी, कैरेबियन सागर, कोष्ठक में हरिकेन। नंबर पाँच, उत्तरी प्रशांत महासागर के पश्चिमी क्षेत्र, चीन सागर, जापान, फिलीपींस, कोष्ठक में टाइफून। छठा, दक्षिणी प्रशांत महासागर, समोवा, फिजी द्वीप, तिमोर सागर, ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड व न्यू साउथ वेल्स का पूर्वी तट, कोष्ठक में विली विली।
टॉर्नेडो। सभी प्रकार के तूफानों में टॉर्नेडो सर्वाधिक छोटा तथा विनाशकारी होता है। इसकी आकृति कीप के आकार की होती है, जिसके शीर्ष पर कपास वर्षा मेघ स्थित होते हैं। टॉर्नेडो के आधार पर व्यास मात्र 150 से 500 मीटर होता है। केंद्र में वायुदाब निम्न होता है, जिसके कारण वायुदाब प्रवणता काफ़ी तीव्र होती है। अतः टॉर्नेडो में वायु की गति 400 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक हो सकती है। इस चक्रवात में वायु तीव्र गति से सर्पिलाकार रूप में ऊपर उठती है। कपासी वर्षा मेघ के कारण मूसलाधार वर्षा होती है। ये चक्रवात आदर्श रूप में यूएसए के मध्य एवं दक्षिण पूर्वी प्रांतों में उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी इनकी उत्पत्ति होती है। उष्ण कटिबंधीय एवं शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की तुलना। Comparison of tropical and temperate cyclones. शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये स्थल और सागर दोनों पर विकसित होते हैं। इनकी समदाब रेखाएँ वी आकार की होती हैं। वायु का वेग अधिक नहीं होता, वायु दाब प्रवणता कम होती है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये प्रायः महासागरों पर ही विकसित होते हैं। इनकी समदाब रेखाएँ प्रायः गोलाकार या पूर्ण वृत्त होती हैं। वायु का वेग प्रायः 80 से 120 किलोमीटर प्रति घंटा या इससे भी अधिक हो जाता है। वायु दाब प्रवणता प्रायः बहुत तीव्र होती है। पृष्ठ संख्या 148। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात ये हज़ारों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत होते हैं, 500 से 3000 किलोमीटर। ये प्राय पश्चिम से पूर्व की ओर गमन करते हैं। वर्षा धीरे धीरे होती है, कभी कभी तीव्र बौछारें होती हैं। वर्षा कई दिनों तक होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इनका विस्तार तुलनात्मक रूप से कम होता है। ये प्राय पूर्व से पश्चिम की ओर गमन करते हैं। वर्षा बहुत तीव्र गति से होती है। कोष्ठक में अधिक विनाशकारी, कोष्ठक समाप्त। वर्षा कुछ घंटे से अधिक नहीं होती। यदि चक्रवात रुक जाए तो वर्षा कई दिन तक हो सकती है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, इनके विभिन्न क्षेत्रों में ताप विभिन्नता होती है। इनमें प्रायः दो वाताग्र होते हैं। ये शीत ऋतु में अधिक उत्पन्न होते हैं। चक्रवात के केंद्र एवं आवर्त में वर्षा प्राय नहीं होती। चक्रवात समाप्त होने के बाद प्रति चक्रवात पैदा होते हैं। सामान्यतः महासागरों के पूर्वी भाग में उत्पन्न होते हैं। 35 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांशों के मध्य इनकी उत्पत्ति होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इसके क्षेत्रों पर ताप का वितरण लगभग समान होता है। इनमें वाताग्र प्राय अनुपस्थित होते हैं। ये ग्रीष्म ऋतु में अधिक उत्पन्न होते हैं। चक्रवात के केंद्र में वायु शांत और वर्षा नहीं होती है। प्रति चक्रवात उत्पन्न नहीं होते हैं। सामान्यतः महासागरों के पश्चिम भाग में उत्पन्न होते हैं। 8 डिग्री से 20 डिग्री अक्षांशों के मध्य इनकी उत्पत्ति होती है।
चक्रवातों के नामकरण नेमिंग ऑफ़ साइक्लोन्स आरंभ में चक्रवात अक्षांश एवं देशांतर के आधार पर पहचाने जाते थे, लेकिन इससे कई बार भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती थी। अतः मौसम विज्ञानियों ने चक्रवातों का नामकरण आरंभ कर दिया। कई सौ सालों तक वेस्टइंडीज में संत महापुरुषों के नाम पर चक्रवातों का नामकरण किया जाता रहा। 26 जुलाई 1825 को पोर्टोरिको में आए एक महाभीषण चक्रवात को हेरिकेन सांता एना नाम दिया गया। 19वीं शताब्दी के आरंभ में ऑस्ट्रेलिया में चक्रवातों के नाम भ्रष्ट राजनेताओं के नाम पर रखे जाते थे। एक ऑस्ट्रेलियाई मौसम विज्ञानी ने 19वीं सदी के उत्तरार्ध में उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों को महिला नाम देना आरंभ कर दिया। इसके बाद चक्रवातों को महिला नाम देने की होड़ आरंभ हो गई। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान चक्रवातों के महिला नामकरण का व्यापक रूप से प्रयोग हुआ। सन उन्नीस सौ तिरपन में संयुक्त राज्य अमेरिका ने चक्रवातों का नामकरण केवल महिला पर अंग्रेज़ी वर्णमाला के क्रमानुसार करने का निर्णय लिया। इस क्रम में कुछ नाम इस प्रकार रखे गए, Anita, Betsy, Carla, Dora, Edna, Flora इत्यादि। महिला नामों का ये एकाधिकार सन 1978 में समाप्त हुआ और चक्रवातों का नामकरण महिला और पुरुष दोनों नामों के आधार पर किया जाने लगा। आज अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर इत्यादि महासागरों में उठने वाले चक्रवातों का नामकरण आने से पहले ही कर दिया जाता है। नामों की सूची पहले ही तैयार करके विश्व मौसम विज्ञान संगठन जेनेवा के पास जमा कर दी जाती है। उसकी स्वीकृति के बाद नाम सूची अधिकृत हो जाती है। अटलांटिक महासागर में उठने वाले चक्रवातों की छह साल की नाम सूची तैयार रहती है। प्रत्येक वर्ष की सूची में अंग्रेज़ी वर्णमाला के 26 अक्षरों में से क्रमानुसार 21 अक्षरों से चक्रवातों के नाम आरंभ होते हैं। Q U X Y Z इन पाँच अक्षरों से नामकरण करने का प्रचलन नहीं है। छह साल के तय नामों में से अगले छह सालों के लिए नामकरण लिए जा सकते हैं, लेकिन जो चक्रवात बहुत भयानक होता है उसका नाम सूची से हमेशा के लिए निकाल दिया जाता है। अटलांटिक चक्रवातों के कुछ तय भाग। इकाई 18 चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात, साइक्लोन एंड एंटी साइक्लोन। स्थायी वायुदाब की पेटियों में स्थायी पवनें प्रवाहित होती हैं। इन्हीं स्थायी पवनों के क्षेत्र में ही चक्रवात, प्रतिचक्रवात, तड़ित झंझा आदि उत्पन्न होते हैं। वायुमंडल की इन्हीं परिघटनाओं को द्वितीयक परिसंचरण की संज्ञा दी जाती है। चक्रवात वो वायुदाब प्रणाली है जिसके केंद्र में निम्न वायुदाब के कारण हवाएँ केंद्र की ओर प्रवाहित होती हैं। इस निम्न वायुदाब केंद्र के चारों ओर बढ़ते वायुदाब की रेखाएँ पाई जाती हैं।
चक्रवात में पवन की दिशा बाहर से केंद्र की ओर होती है। उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात में वायु की दिशा घड़ी की दिशा में विपरीत तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की दिशा के अनुकूल होती है। चक्रवात दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। नंबर दो, उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, टेम्परेट साइक्लोन्स। मध्य एवं उच्च अक्षांशों में विकसित चक्रवातीय वायु प्रणाली शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का विकास 35 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में होता है। ध्रुवीय ठंडी पवन एवं गर्म पछुआ पवनों के अभिसरण के क्षेत्र में वाताग्र के सहारे शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति होती है। ये चक्रवात गोलाकार, अंडाकार या वी आकार का होता है। आदर्श शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का दीर्घ व्यास 1920 किलोमीटर तक होता है। ये पछुआ पवनों के प्रभाव से पश्चिम से पूर्व दिशा में प्रवाहित होकर मध्य अक्षांशों के मौसम को बड़े पैमाने पर प्रभावित करते हैं। इनकी सामान्य गति 32 से 48 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इस पृष्ठ पर शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति प्रक्रिया एक डायग्राम द्वारा भी समझाई गई है। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। उत्पत्ति। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का जनन ध्रुवीय वाताग्रों से संबंधित है, जहाँ दो विपरीत स्वभाव वाली वायु अभिसरित होती है। उसकी उत्पत्ति के लिए दिए गए सिद्धांतों में वर्कनीज का ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत सर्वाधिक मान्य है। उन्होंने शीतोष्ण चक्रवात की छह क्रमिक अवस्थाओं का वर्णन किया है, जो इस प्रकार से है। नंबर एक, स्थायी वाताग्र की अवस्था, स्टेशनरी फ्रंट स्टेज। नंबर दो, चक्रीय प्रवाह के प्रारंभ की अवस्था, साइक्लोनिक सर्कुलेशन स्टेज। नंबर तीन, गर्म खंड के निर्माण की अवस्था, वार्म सेक्टर फॉर्मेशन स्टेज। पृष्ठ संख्या 142। नंबर चार, शीत वाताग्र के अग्रसारित होने की अवस्था, cold front overtaking stage. Number पाँच, संरोध की अवस्था, ऑक्यूलेशन स्टेज। नंबर छह, समापन की अवस्था, एंड स्टेज। प्रारंभिक अवस्था में स्थिर वाताग्र का निर्माण होता है। ये वो स्थिति है जब दो भिन्न स्वभाव की वायु विपरीत दिशाओं से गति करते हुए निम्न वाताग्रों वातगर्तों के निकट मिश्रण का प्रयास करती हैं। चूँकि दोनों वायु राशियों के गुण भिन्न होते हैं, जिससे वे सहज ही मिश्रित नहीं हो पाती। परंतु पवनों का अग्रभाग जब एक दूसरे के संपर्क में आता है तो एक संक्रमण क्षेत्र का विकास होता है और यही संक्रमण क्षेत्र स्थिर वाताग्र है। शीतोष्ण चक्रवात की दूसरी अवस्था के अंतर्गत शीतल एवं उष्ण वायु स्थिर वाताग्र के ऊपर अपना प्रभाव स्थापित करती है। शीतल वायु अधिक घनत्व के कारण तुलनात्मक रूप से अधिक क्षैतिज गति करती है, इसीलिए वो वाताग्र पर दबाव उत्पन्न करती है।
स्थिर वाताग्र का वो भाग जिसमें स्थानांतरण की प्रवृत्ति विकसित होती है, उसे शीत वाताग्र कहा जाता है। इसका ढाल प्रतापी स्वरूप का होता है। इसके विपरीत स्थिर वाताग्र का वो भाग जिस पर गर्म वायु का प्रभाव होता है, उसे गर्म वाताग्र कहा जाता है तथा ये ऊर्ध्वाधर ढाल विकसित करता है। तीसरी अवस्था में गर्म खंड अथवा उष्ण क्षेत्रक वार्म सेक्टर का निर्माण होता है तथा गर्म वायु का क्षेत्र खंडीय रूप ले लेता है। इसका प्रमुख कारण शीत वाताग्र का पुनः स्थानांतरित होना है। इसी के साथ शीतल वायु के प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होती है एवं चक्रीय प्रवाह अधिक स्पष्ट एवं परिभाषित होता है। इस अवस्था में गर्म वायु का संपर्क अपने स्रोत क्षेत्र से टूट जाता है एवं वो खंडीय स्वरूप में गतिशील होती है। चक्रवात के जीवन चक्र की अवस्थाएँ। ये अवस्थाएँ यहाँ एक डायग्राम के ज़रिए भी दर्शाई गई हैं। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। शीतोष्ण चक्रवात अपनी चौथी अवस्था में शीत वाताग्र एवं गर्म वाताग्र के और भी समीप चला जाता है तथा समीप पहुंचकर लगभग समानांतर स्थिति में आ जाता है। गर्म वायु का खंड लगभग रेखीय एवं संकरे आकार का हो जाता है। अधिकांश क्षेत्रों में ठंडी वायु का प्रभाव भी स्थापित हो जाता है। इस अवस्था में चक्रवातीय प्रवाह का व्यास भी निर्धारित होता है, जो सामान्यतः 500 किलोमीटर से 3000 किलोमीटर तक हो सकता है। पृष्ठ संख्या 143। शीत एवं उष्ण वाताग्र के अभिसरण से आवर्त जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिससे दोनों पवनों का मिश्रित चक्रीय प्रवाह स्पष्ट एवं परिभाषित हो जाता है। परंतु इस अवस्था में दोनों पवनों के भिन्न प्रवाह की पहचान संभव है। पांचवी अवस्था में शीत एवं उष्ण वाताग्र मिलने की स्थिति में होते हैं। आवर्त के निकट गर्म वायु का क्षेत्र सर्वाधिक संकरा हो जाता है, अतः प्रारंभिक संरोध अर्थात गर्म एवं शीत वाताग्र का मिलन उसी क्षेत्र में होता है। परंतु इस स्थिति में भी चक्रवातीय प्रवाह के बाह्य क्षेत्र में शीत वाताग्र एवं उष्ण वाताग्र की स्थिति होती है तथा दोनों के मध्य उष्ण वायु का प्रवाह पाया जाता है। मिश्रित वाताग्र को संशोधित वाताग्र भी कहा जाता है। छठी एवं अंतिम अवस्था में वाताग्र का समापन हो जाता है एवं इसी के साथ शीतोष्ण चक्रवात का भी अंत हो जाता है। गर्म खंड के समाप्त होते ही ठंडी वायु की दिशा पृथ्वी के घूर्णन से निर्देशित होने लगती है, अर्थात वो शीतल वायु जो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व दिशा में प्रवाह विकसित कर चुकी थी, पुनः उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर प्रवाहित होने लगती है। इसी के साथ साथ उपध्रुवीय निम्न भार के दक्षिण से पछवा गर्म वायु का प्रवाह भी प्रारंभ हो जाता है। दूसरे शब्दों में चक्रीय प्रवाह समाप्त हो जाते हैं एवं स्थायी या ग्रहीय वायु सतह पर पुनः गतिशील हो जाती है।
पुनः दो विपरीत विशेषताओं की वायु दो विपरीत दिशाओं से चलते हुए एक संपर्क क्षेत्र को विकसित करती है, जो नए वाताग्र जनन की प्रारंभिक स्थिति होती है। इस प्रकार वाताग्र के समापन के पश्चात पुनः नए वाताग्र विकसित होते हैं। सर्वप्रथम शीतोष्ण चक्रवात के निर्माण एवं आगमन की पूर्व सूचना पश्चिमी दिशा में क्षितिज पर दिखाई देने वाली पक्षाभ बादलों से होती है। इसके अलावा रात्रि में चंद्रमा तथा दिन में सूर्य की चारों ओर प्रभा मंडल का निर्माण होता है। संपूर्ण शीतोष्ण चक्रवातीय क्षेत्र में विविध मौसमी विशेषताएँ पाई जाती हैं। चक्रवात में मौसम तथा वर्षा की स्थिति। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात पछुआ पवनों का अनुसरण करते हुए मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों पर व्यापक प्रभाव डालता है। ये चक्रवात जिन क्षेत्रों से गुजरते हैं, उन क्षेत्रों की मौसमी गतिविधियों में परिवर्तन करते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के किसी क्षेत्र में आगमन की स्थिति में वायु दाब तीव्रता से कम होता है। आकाश में पक्षाभ मेघ विकसित होते हैं। जैसे जैसे चक्रवात निकट आता है, बादल घने व काले हो जाते हैं। मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में उत्पन्न शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में उष्ण वाताग्र का ढाल मंद होने के कारण गर्म वायु धीमी गति से ऊपर उठती है तथा वर्षा हल्की व लंबे समय तक होती है। वर्षा मुख्यतः वर्षा स्तरीय मेघों से होती है। वायु की दिशा में परिवर्तन से उष्ण वृत्तांश का आगमन होता है तथा मौसम में अचानक परिवर्तन हो जाता है। आकाश बादल रहित तथा मौसम साफ़ व सुहावना होता है। शीत क्षेत्र के आगमन से क्षेत्र के तापमान में कमी आती है। इस स्थिति में ठंडी वायु आक्रामक होने के कारण गर्म वायु को ऊपर धकेलती है, जिससे आकाश में बादल छाने लगते हैं एवं वर्षा आरंभ हो जाती है। शीत वाताग्र की स्थिति में ढाल तीव्र होने के कारण गर्म वायु तीव्रता से ऊपर उठती है तथा आकाश में काले कपासी वर्षा मेघ छा जाते हैं तथा वर्षा मूसलाधार अल्पकालिक व कम क्षेत्र में होती है। इस क्षेत्र में तड़ित झंझा व बिजली की चमक के साथ वर्षा होती है। शीत वाताग्र के गमन के पश्चात शीत क्षेत्र का आगमन होता है। तापक्रम कम होने से वायु दाब में वृद्धि होती है एवं प्रतिचक्रवातीय दशाएँ विकसित होने लगती हैं तथा आकाश बादल रहित होकर साफ़ हो जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के समाप्त होने के साथ ही पुनः चक्रवात के आगमन की दशाएँ निर्मित होने लगती हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के क्षेत्र रीजन्स ऑफ़ टेम्परेट साइक्लोन्स शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के मुख्य क्षेत्र निम्नलिखित है। नंबर एक, उत्तरी प्रशांत में अल्यूशियन द्वीप के निकट के क्षेत्रों में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। ये प्रक्रिया शीत ऋतु में ज़्यादा सक्रिय रूप से कार्यरत होती है, क्योंकि इस क्षेत्र में शीत ऋतु में दो भिन्न गुणों वाली वायु राशियों ताप के संदर्भ में का अभिसरण होता है।
इससे कनाडा तथा यूएसए के अधिकांश क्षेत्रों में वर्षा होती है। नंबर दो, आइसलैंड के निकट निम्न वायु दाब का क्षेत्र। उत्तरी अटलांटिक महासागर में आइसलैंड द्वीप के निकट पछुआ तथा ध्रुवीय वायुओं के अभिसरण से शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। वस्तुतः यहाँ वाताग्र जनन की प्रक्रिया वर्ष भर चलती है। पृष्ठ संख्या एक सौ चवालीस। परंतु शीत ऋतु में अभिसरण करने वाली वायु राशियों के तापमान, आर्द्रता एवं स्थिरता जैसे गुणों में गल्फ स्ट्रीम जलधारा के कारण व्यापक विषमता उत्पन्न होती है, जिससे शीतोष्ण चक्रवातों का जन्म होता है। ग्रीष्म ऋतु में वायु राशियों के तापमान में भिन्नता के कारण इसकी उत्पत्ति में कमी आती है। शीत ऋतु में जहाँ पश्चिमी एवं पूर्वी यूरोप तक वृष्टि होती है, वहीं गर्मियों में पूर्वी क्षेत्र में वृष्टि सापेक्षिक रूप से कम होती है। इसके अलावा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का पश्चिम से पूर्व की ओर गतिशील होने के कारण ही पश्चिम से पूर्व की ओर वर्षा की मात्रा भी घटती जाती है। इस वर्षा से कड़ाके की सर्दी का आगमन तथा हिमपात भी होता है। तीसरा, ग्रीनलैंड के दक्षिणी क्षेत्र एवं न्यूफाउंडलैंड के क्षेत्र में भी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। ये मुख्यतः यूएसए के उत्तर पूर्वी तथा कनाडा के दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। ग्रीनलैंड में इसी के कारण हिमपात होता है। इसके अलावा ये महासागरीय क्षेत्र में वृष्टि करते हैं। चौथा, मध्य अटलांटिक में यूएसए का उत्तर पूर्वी क्षेत्र, जहाँ गल्फ स्ट्रीम के क्षेत्रों में उत्तरी अमेरिका से उत्पन्न शीतल एवं शुष्क वायु राशि का जन्म होता है, जबकि यूएसए के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में गल्फ स्ट्रीम के प्रभाव से उष्ण एवं आर्द्र वायु राशि का जन्म होता है तथा इन्हीं दोनों के अभिसरण से शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति होती है। इससे संपूर्ण उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तटीय क्षेत्र तथा ग्रीनलैंड में वर्षा होती है और इसका प्रभाव पश्चिमी यूरोप तक होता है। पांचवा, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भी निम्न वायुदाब के केंद्रों पर शीत ऋतु में शीतोष्ण चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। भूमध्य सागर में अफ्रीकी महाद्वीप से उष्ण एवं शुष्क महाद्वीपीय पवनें जो भूमध्य सागर में प्रवेश करती हैं और आर्द्रता युक्त हो जाती हैं, का अभिसरण यूरोपीय महाद्वीप से भूमध्य सागर की ओर गतिशील, शीतल एवं शुष्क पवनों से होता है। इससे दक्षिणी स्पेन व पुर्तगाल, फ्रांस, इटली, यूनान और संपूर्ण भूमध्य सागरीय तटीय क्षेत्र के अलावा भारत में जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश तथा उत्तरी भारत में वर्षा होती है। इस वर्षा से शीतलहर का आगमन होता है तथा हिमालयी क्षेत्र में हिमपात भी होता है।
इसी प्रकार से यूरोप के आंतरिक क्षेत्रों में भी हिमपात होता है। ये वर्षा शीतकालीन फ़सलों रबी हेतु काफ़ी लाभदायक होती है। इससे भारतीय मैदान में हल्की एवं फुहार रूपी वर्षा होती है। छठा, दक्षिणी गोलार्ध में सामान्यतः 45 डिग्री से 65 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न होते हैं। इनकी आदर्श उत्पत्ति महासागरीय धरातल पर होती है, परंतु दक्षिणी अर्जेंटीना, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड तथा तस्मानिया द्वीप आदि में चक्रवात उत्पन्न होते हैं। 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के निकट शीतोष्ण चक्रवातों द्वारा तड़ित झंझाओं के निर्माण से तीव्र वृष्टि होती है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति 8 डिग्री से 15 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य महासागरों पर होती है। ये एक आक्रामक तूफ़ान है जो तटीय क्षेत्रों की ओर गतिमान होते हैं। ये चक्रवात विध्वंसक प्राकृतिक आपदाओं में से एक है। इन चक्रवातों को हिंद महासागर में चक्रवात, अटलांटिक महासागर में हरिकेन, पश्चिम प्रशांत एवं दक्षिणी चीन सागर में टाइफून तथा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से जाना जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का व्यास सामान्य रूप से 80 से 300 किलोमीटर तक पाया जाता है। इनके केंद्र में वायु दाब 920 से 950 मिलीबार अंकित किया जाता है। चक्रवातों को विध्वंसक बनाने वाली ऊर्जा कपासी स्तरीय मेघों से प्राप्त होती है, जो इस तूफ़ान के केंद्र को घेरे रहते हैं। जलीय सतह से सतत आर्द्रता की आपूर्ति इस तूफ़ान को अधिक विनाशक बनाती है। स्थलीय क्षेत्र पर आर्द्रता की आपूर्ति बाधित होने से चक्रवात क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं। 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश से गुजरने वाले चक्रवातों की दिशा अनिश्चित होती है तथा ये अधिक विध्वंसक होते हैं। क्षीण चक्रवात की गति 32 किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि हरिकेन की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक तीव्र होती है। पृष्ठ संख्या 145 उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की विशेषताएँ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ़ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के केंद्र में वायु दाब निम्न होता है। समदाब रेखाएँ वृत्ताकार व संख्या में कम होती हैं। इन चक्रवातों के आकार में पर्याप्त अंतर होता है। इनका व्यास सामान्य रूप से 80 से 300 किलोमीटर तक होता है। ये चक्रवात जलीय भागों पर तीव्रता से गतिमान होते हैं। क्षीण चक्रवात की गति 32 किलोमीटर प्रति घंटा, हरिकेन की 120 किलोमीटर प्रति घंटा तथा सुपर चक्रवात की गति 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक या इससे भी अधिक होती है। स्थलों पर पहुँचने पर ये क्षीण हो जाते हैं क्योंकि आर्द्रता की आपूर्ति बाधित होती है।
नंबर चार, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में वाताग्र का निर्माण नहीं होता है, क्योंकि इस चक्रवात में तापमान संबंधी भिन्नता नहीं होती। इन चक्रवातों के प्रत्येक भाग में वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात व्यापारिक पवनों का अनुसरण करते हुए पूर्व से पश्चिम दिशा में अग्रसर होते हैं। इन चक्रवातों का भ्रमण पथ भिन्न भिन्न क्षेत्रों में अलग अलग होता है। उपोष्ण कटिबंध में प्रवेश करते ही ये समाप्त होने लगते हैं। सामान्यतः उष्ण कटिबंधीय चक्रवात का आगमन ग्रीष्म ऋतु में होता है। शीतकाल में इन चक्रवातों की उत्पत्ति नहीं होती है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की तुलना में इनका प्रभाव क्षेत्र व संख्या कम होती है। ये चक्रवात अपनी प्रचंड गति एवं तूफानी स्वभाव के कारण अत्यंत विनाशकारी होते हैं। तटीय क्षेत्रों में भारी वर्षा एवं बाढ़ की स्थिति उत्पन्न करते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति एवं विकास के लिए निम्नलिखित दशाओं का होना अनिवार्य है। वृहद समुद्री सतह जहाँ तापमान 27 डिग्री से अधिक हो। चक्रवात के केंद्र की आरोही वायु का तापमान व आर्द्रता अधिक होनी चाहिए। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति के लिए कोरियोलिस बल का होना अनिवार्य है। इसी कारण भूमध्य रेखा के समीप कोरियोलिस बल के अभाव में इन चक्रवातों का विकास नहीं होता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र ITCZ से संबंधित होते हैं, जहाँ उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों एवं दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनों के अभिसरण के क्रम में चक्रवातीय दशा उत्पन्न होती है। सूर्य के उत्तरायण व दक्षिणायन के क्रम में अंतरा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र ITCZ में परिवर्तन होता है। इस कारण शीतकाल में निम्न तापमान होने के कारण उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न नहीं होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात की संरचना स्ट्रक्चर ऑफ़ ट्रॉपिकल साइक्लोन उष्णकटिबंधीय चक्रवात के केंद्र, जिसके चारों ओर वायु का परिसंचरण होता है, को चक्रवात की आँख कहते हैं। इस परिसंचरण प्रणाली का व्यास 150 से 250 किलोमीटर तक होता है। इन चक्रवातों की ऊंचाई पृथ्वी से 10 से 15 किलोमीटर तक होती है। हजार मीटर से 2000 मीटर की ऊंचाई तक पवनें केंद्र की ओर प्रवाहित होती हैं। क्षोभ मंडल में 10 से 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर इन चक्रवातों से बाहर की ओर वायु प्रवाह होती है। इससे केंद्र में वायु के अभिसरण होते हुए भी निम्न वायु दाब की स्थिति बनी रहती है। इन चक्रवातों से मूसलाधार वर्षा होती है, किंतु चक्रवात का केंद्रीय क्षेत्र आँख शांत रहता है। ये चक्रवात तटीय क्षेत्रों के मौसम को सर्वाधिक प्रभावित करते हैं। पृष्ठ संख्या 146।
उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के प्रकार टाइप्स ऑफ़ ट्रॉपिकल साइक्लोन उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के आकार में पर्याप्त अंतर होता है। शीतोष्ण चक्रवात की भांति इनमें तापमान संबंधी भिन्नता नहीं होती है, क्योंकि उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में वाताग्र नहीं बनते हैं। उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के प्रत्येक भाग में वर्षा होती है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात व्यापारिक पवनों के साथ पूर्व से पश्चिम दिशा में अग्रसर होते हैं। इन चक्रवातों को आकार, स्वभाव एवं तीव्रता के आधार पर निम्न रूपों में वर्गीकृत किया जाता है। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय विक्षोभ, ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। नंबर दो, उष्णकटिबंधीय अवदाब, ट्रॉपिकल डिप्रेशन। नंबर तीन, उष्णकटिबंधीय तूफ़ान, ट्रॉपिकल स्टॉर्म। नंबर चार, हरिकेन या टाइफून। उष्णकटिबंधीय विक्षोभ उष्ण चक्रवातों के प्रकारों में सर्वाधिक विस्तृत एवं व्यापक होता है। ये विक्षोभ उष्ण एवं उपोष्ण दोनों कटिबंधों को प्रभावित करता है। इन चक्रवातों में एक या दो समदाब रेखाएँ होती हैं तथा वायु क्षीण गति से केंद्र की ओर प्रवाहित होती है। ये चक्रवात मंद गति से आगे बढ़ता है। गति कम होने के कारण उष्ण कटिबंधीय विक्षोभ कभी-कभी एक ही स्थान पर कई दिनों तक स्थिर रहता है, जिससे कहीं-कहीं हल्की वर्षा होती है। उष्ण कटिबंधीय अवदाबों का विकास अंतरा उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्रों में होता है। इन अवदाबों में एक से अधिक समदाब रेखाएँ होती हैं तथा ये आकार में छोटी होती हैं। इन चक्रवातों के अंदर हवाएँ 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से प्रवाहित होती है। ये चक्रवात मुख्य रूप से उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, जापान, चीन तथा ग्रीष्म ऋतु में भारत के बंगाल की खाड़ी क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं। इन चक्रवातों से प्रभावित क्षेत्रों में भारी वर्षा के कारण बाढ़ आती है। उष्णकटिबंधीय तूफ़ान में कई समदाब रेखाएँ होती हैं। ये अपनी गति एवं तीव्रता के कारण अधिक विनाशक होते हैं। हरिकेन तथा टाइफून को इसी वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। इन तूफानों को पश्चिमी द्वीप समूह में यूरिकेन, चीन, फिलीपींस तथा जापान में टाइफून तथा हिंद महासागर में साइक्लोन कहा जाता है। यूरिकेन एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय तूफ़ान है जो कई समदाब रेखाओं से घिरा हुआ रहता है। अपनी गति के कारण ये काफ़ी विनाशक होते हैं। यूरिकेन की गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक होती है, किंतु कम संख्या में आने के कारण इनका जलवायु संबंधी महत्व कम है। यूरिकेन वायु प्रणाली, आकार तथा वर्षा के संबंध में लगभग शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की भांति दिखाई पड़ते हैं। समदाब रेखा व दाब प्रवणता में अंतर अधिक होने के कारण ये तीव्र गति से आगे बढ़ते हैं। बंगाल की खाड़ी में आने वाले सुपर साइक्लोन को इसी वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। भारत में नीलम, लैला, फयान तथा फाइलिन नामक उष्णकटिबंधीय चक्रवातों ने मध्य बंगाल की खाड़ी या अरब सागर क्षेत्र को काफ़ी प्रभावित किया है। टॉर्नेडो तथा वाटर स्पाउट इसी इसी श्रेणी के चक्रवात हैं।
उष्ण कटिबंधीय चक्रवात में मौसम वेदर इन ट्रॉपिकल साइक्लोन उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के किसी क्षेत्र में आगमन से तापमान में वृद्धि के साथ वायु दाब में कमी तथा वायु के वेग में वृद्धि होती है। आकाश में पक्षाभ मेघ के साथ काले कपासी वर्षा मेघ छा जाते हैं। आकाश में मेघाच्छादन के कारण दृश्यता समाप्त हो जाती है तथा मूसलाधार वर्षा प्रारंभ हो जाती है। कुछ घंटे बाद अचानक वायु शांत पड़ जाती है। पृष्ठभाग के आने से मूसलाधार वर्षा प्रारंभ हो जाती है। ये दशा लंबे समय तक बनी रहती है। जैसे जैसे चक्रवात आगे बढ़ता है, वायु दाब में वृद्धि से वायु वेग मंद हो जाता है तथा बादलों का आवरण हल्का होने से वर्षा क्षीण हो जाती है। चक्रवात के बाद आकाश से बादल छंट जाते हैं तथा मौसम साफ़ हो जाता है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात के क्षेत्र regions of tropical cyclones number एक, उत्तरी प्रशांत महासागर का पूर्वी क्षेत्र मैक्सिको व मध्य अमेरिका के पश्चिम तटवर्ती क्षेत्र। नंबर दो, बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर साइक्लोन। नंबर तीन, दक्षिणी हिंद महासागर, मेडागास्कर से 90 डिग्री पूर्वी देशांतर तक, विली विली। पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतालीस। इस पृष्ठ पर विश्व ग्लोब दर्शाया गया है। उस पर उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के मुख्य क्षेत्र एवं प्रमुख मार्ग दर्शाए गए हैं। अधिक जानकारी के लिए अपने सहयोगियों से संपर्क करें। नंबर चार, उष्ण कटिबंधीय उत्तरी अटलांटिक महासागर, पश्चिमी द्वीप समूह, मैक्सिको की खाड़ी, कैरेबियन सागर, कोष्ठक में हरिकेन। नंबर पाँच, उत्तरी प्रशांत महासागर के पश्चिमी क्षेत्र, चीन सागर, जापान, फिलीपींस, कोष्ठक में टाइफून। छठा, दक्षिणी प्रशांत महासागर, समोवा, फिजी द्वीप, तिमोर सागर, ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड व न्यू साउथ वेल्स का पूर्वी तट, कोष्ठक में विली विली। टॉर्नेडो। सभी प्रकार के तूफानों में टॉर्नेडो सर्वाधिक छोटा तथा विनाशकारी होता है। इसकी आकृति कीप के आकार की होती है, जिसके शीर्ष पर कपास वर्षा मेघ स्थित होते हैं। टॉर्नेडो के आधार पर व्यास मात्र 150 से 500 मीटर होता है। केंद्र में वायुदाब निम्न होता है, जिसके कारण वायुदाब प्रवणता काफ़ी तीव्र होती है। अतः टॉर्नेडो में वायु की गति 400 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक हो सकती है। इस चक्रवात में वायु तीव्र गति से सर्पिलाकार रूप में ऊपर उठती है। कपासी वर्षा मेघ के कारण मूसलाधार वर्षा होती है। ये चक्रवात आदर्श रूप में यूएसए के मध्य एवं दक्षिण पूर्वी प्रांतों में उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी इनकी उत्पत्ति होती है। उष्ण कटिबंधीय एवं शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की तुलना। Comparison of tropical and temperate cyclones.
शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये स्थल और सागर दोनों पर विकसित होते हैं। इनकी समदाब रेखाएँ वी आकार की होती हैं। वायु का वेग अधिक नहीं होता, वायु दाब प्रवणता कम होती है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये प्रायः महासागरों पर ही विकसित होते हैं। इनकी समदाब रेखाएँ प्रायः गोलाकार या पूर्ण वृत्त होती हैं। वायु का वेग प्रायः 80 से 120 किलोमीटर प्रति घंटा या इससे भी अधिक हो जाता है। वायु दाब प्रवणता प्रायः बहुत तीव्र होती है। पृष्ठ संख्या 148। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, ये हज़ारों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत होते हैं। 500 से 3000 किलोमीटर। ये प्राय पश्चिम से पूर्व की ओर गमन करते हैं। वर्षा धीरे धीरे होती है कभी कभी तीव्र बौछारें होती हैं। वर्षा कई दिनों तक होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इनका विस्तार तुलनात्मक रूप से कम होता है। ये प्राय पूर्व से पश्चिम की ओर गमन करते हैं। वर्षा बहुत तीव्र गति से होती है। कोष्ठक में अधिक विनाशकारी, कोष्ठक समाप्त। वर्षा कुछ घंटे से अधिक नहीं होती। यदि चक्रवात रुक जाए तो वर्षा कई दिन तक हो सकती है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, इनके विभिन्न क्षेत्रों में ताप विभिन्नता होती है। इनमें प्रायः दो वाताग्र होते हैं। ये शीत ऋतु में अधिक उत्पन्न होते हैं। चक्रवात के केंद्र एवं आवर्त में वर्षा प्राय नहीं होती। चक्रवात समाप्त होने के बाद प्रति चक्रवात पैदा होते हैं। सामान्यतः महासागरों के पूर्वी भाग में उत्पन्न होते हैं। 35 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांशों के मध्य इनकी उत्पत्ति होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात, इसके क्षेत्रों पर ताप का वितरण लगभग समान होता है। इनमें वाताग्र प्राय अनुपस्थित होते हैं। ये ग्रीष्म ऋतु में अधिक उत्पन्न होते हैं। चक्रवात के केंद्र में वायु शांत और वर्षा नहीं होती है। प्रति चक्रवात उत्पन्न नहीं होते हैं। सामान्यतः महासागरों के पश्चिम भाग में उत्पन्न होते हैं। आठ डिग्री से 20 डिग्री अक्षांशों के मध्य इनकी उत्पत्ति होती है। चक्रवातों के नामकरण नेमिंग ऑफ़ साइक्लोन्स आरंभ में चक्रवात अक्षांश एवं देशांतर के आधार पर पहचाने जाते थे, लेकिन इससे कई बार भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती थी। अतः मौसम विज्ञानियों ने चक्रवातों का नामकरण आरंभ कर दिया। कई सौ सालों तक वेस्टइंडीज में संत महापुरुषों के नाम पर चक्रवातों का नामकरण किया जाता रहा। 26 जुलाई 1825 को पोर्टोरिको में आए एक महाभीषण चक्रवात को हेरिकेन सांता एना नाम दिया गया। 19वीं शताब्दी के आरंभ में ऑस्ट्रेलिया में चक्रवातों के नाम भ्रष्ट राजनेताओं के नाम पर रखे जाते थे। एक ऑस्ट्रेलियाई मौसम विज्ञानी ने 19वीं सदी के उत्तरार्ध में उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों को महिला नाम देना आरंभ कर दिया। इसके बाद चक्रवातों को महिला नाम देने की होड़ आरंभ हो गई। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान चक्रवातों के महिला नामकरण का व्यापक रूप से प्रयोग हुआ।
सन उन्नीस सौ तिरपन में संयुक्त राज्य अमेरिका ने चक्रवातों का नामकरण केवल महिला पर अंग्रेज़ी वर्णमाला के क्रमानुसार करने का निर्णय लिया। इस क्रम में कुछ नाम इस प्रकार रखे गए, Anita, Betsy, Carla, Dora, Edna, Flora इत्यादि। महिला नामों का ये एकाधिकार सन 1978 में समाप्त हुआ और चक्रवातों का नामकरण महिला और पुरुष दोनों नामों के आधार पर किया जाने लगा। आज अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर इत्यादि महासागरों में उठने वाले चक्रवातों का नामकरण आने से पहले ही कर दिया जाता है। नामों की सूची पहले ही तैयार करके विश्व मौसम विज्ञान संगठन जेनेवा के पास जमा कर दी जाती है। उसकी स्वीकृति के बाद नाम सूची अधिकृत हो जाती है। अटलांटिक महासागर में उठने वाले चक्रवातों की छह साल की नाम सूची तैयार रहती है। प्रत्येक वर्ष की सूची में अंग्रेज़ी वर्णमाला के 26 अक्षरों में से क्रमानुसार 21 अक्षरों से चक्रवातों के नाम आरंभ होते हैं। Q U X Y Z इन पाँच अक्षरों से नामकरण करने का प्रचलन नहीं है। छह साल के तय नामों में से अगले छह सालों के लिए नामकरण लिए जा सकते हैं, लेकिन जो चक्रवात बहुत भयानक होता है उसका नाम सूची से हमेशा के लिए निकाल दिया जाता है। अटलांटिक चक्रवातों के कुछ तय भाग।